We are bear market apps, Phoenix on the side, we riding dust.
Hey guys, this is host Hitesh Malviya, welcome once again to my youtube channel. Intraday trading करके 95% जो traders हैं वो तीन साल के अंदर अपना capital जो है गंवा देते हैं और तीन साल के बाद trading करना छोड़ देते हैं, इतना उनको लॉस हो जाता है। और पाँच परसेंट जो लोग होते हैं वही लॉन्ग टर्म में सक्सेसफुल होते हैं और वो इतने ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं कि लोग जीरो से मिलियनेयर बन जाते हैं। ऐसे पाँच परसेंट ही आपको लॉन्ग टर्म में मिलेंगे। इसके अलावा कुछ स्टोरी आपको ऐसे भी मिलती है कि जिनका लक काफ़ी सही होता है, तो कई बार एक या दो ट्रेड उनकी ऐसी हो जाती है कि वो काफ़ी ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं और जनरली वो तुक्के के साथ होता है। तो ऐसे कई तुक्के मीम कॉइन्स पे भी लोगों के लगे थे, ऐसे कई तुक्के अभी भी फ्यूचर trading में कई लोगों के लग जाते हैं कि किसी बंदे ने आँख बंद करके कोई पोजीशन लॉन्ग की और उसका एकदम से प्रॉफिट हो गया, किसी ने एक इथर डाला उसके तीस इथर बन गए, राइट। सो इस टाइप के तुक्के भी लग जाते हैं, टाइमिंग लक सब मैटर करता है, बट जो तुक्के और लक वाला जो पैसा होता है लंबा टिकता नहीं है, राइट। तो अल्टीमेटली क्योंकि वो पैसा एक बार बंदा कमाएगा तो वापस डालेगा, और अगर उसको स्किल सेट नहीं है, उसको नहीं पता कि कैसे ट्रेड करते हैं और हमेशा वो लोगों की कॉल के हिसाब से ही काम करता है, तो वो पैसा वापस चला भी जाता है। तो यही रीज़न है कि लॉन्ग टर्म में पैसा लोग गंवा लेते हैं। शॉर्ट टर्म में कई लोग पैसा कमाते हैं, बट लॉन्ग टर्म में पैसा वापस उस चीज़ को सस्टेन करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है trading करके। कौन से वो लोग हैं जो पाँच परसेंट में आते हैं और कैसे वो इतना लंबा सस्टेन करते हैं, कैसे उनका लगातार प्रॉफिट होता जाता है और किस टाइप से वो आगे जाके प्रॉफिटेबल होते हैं लॉन्ग टर्म में। तो अगर प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट तो शॉर्ट टर्म में हर एक बंदे को प्रॉफिट होता है तो लॉस भी होता है। विनिंग स्ट्रिक, लूजिंग स्ट्रिक हर एक बंदे को आती है, चाहे सबसे सक्सेसफुल trader को भी आप पूछोगे तो वही बोलेगा लूजिंग स्ट्रिक मेरे को लाइफ में कई बार आई है, बट उस लूजिंग स्ट्रिक को ब्रेक करना सबको आना चाहिए। और एट द सेम टाइम आपको डिसिप्लिन होना जरूरी है। तो ये जो लोग होते हैं जो पाँच परसेंट की कैटेगरी में आते हैं, जो इतने सक्सेसफुल होते हैं लॉन्ग टर्म में, जनरली उनका एक रूल बुक होता है, उस रूल बुक को फॉलो करता है। उनका पहला रूल बुक होता है कि वो डिसिप्लिन के साथ काम करते हैं। एक बार ट्रेड उन्होंने ले ली, उस ट्रेड को छोड़ते नहीं, या तो स्टॉप हिट होगा या टारगेट हिट होगा। रिस्क मैनेज करके चलते, स्टॉप हमेशा लगाते हैं, लिवरेज कम लेते हैं। ट्रेड तभी करते हैं जब उनको लगता है कि मार्केट कम वॉलेटाइल है, मार्केट में प्रॉफिट या ट्रेड के सक्सेसफुल होने के चांसेस ज़्यादा है। कभी कभी कुछ दिन ऐसे होते हैं तब बिल्कुल पता नहीं चलता कि मार्केट कोई भी डायरेक्शन में जा सकता है। trader होते हैं वो वेट करते हैं अपॉर्चुनिटी का। कई बार कुछ ऐसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस होते हैं जहाँ से आप लॉन्ग और शॉर्ट करोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, जिस बंदे ने थर्टी थाउजेंड डॉलर के सपोर्ट ब्रेक होने का वेट किया होगा बिटकॉइन के, क्योंकि वो एक मेजर सपोर्ट था, सबको पता था कि उस सपोर्ट को ब्रेक करेगा तो ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर जो था वो नेक्स्ट सपोर्ट था। तो उस बंदे ने वहाँ से जब ट्रेड ओपन की होगी तो उसने काफ़ी पैसा कमाया होगा, चाहे वो टेन एक्स के साथ भी उसने लीवरेज लिया होगा, तब भी वो बंदा वहाँ से ऑलमोस्ट फाइव हंड्रेड परसेंट या सिक्स हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा कमा के गया, राइट।
सो इस टाइप से आपको आ, मौके का इंतजार करना पड़ता है कई बार अगर आपको एक बड़ा ट्रेड जीतना है तो, और वो भी at the same time risk manage करके। यहाँ पे भी अगर हाई लिवरेज के साथ करोगे तो वो भी सेंस नहीं बनता। अगर आप मेजर सपोर्ट या मेजर रेजिस्टेंस के साथ प्ले करते हो तो आप स्टॉप लॉस काफ़ी अच्छा लगा सकते हो और आपका रिस्क रिवॉर्ड का रेशो काफ़ी बेटर होता है। एट द सेम टाइम जो सक्सेसफुल trader होता है उसको अपने माइंड के ऊपर भी काफ़ी कंट्रोल होता है, वो काफ़ी काम होकर ट्रेड करता है। He will be very peaceful when he trades. उसको फोमो नहीं होता है, राइट। जब वो ट्रेड करता है उसको पता है कि यार ठीक है अभी आज नहीं करना तो नहीं करेंगे, आज इस ट्रेड को इतने पे क्लोज करना वो कर लेगा। So this sort of traders are not married to their bias. They become bull when the market is bullish, they become bear when the market is bearish. At the same time they follow discipline, they have control of their mind. उसके लिए मेडिटेशन वगैरह भी कई लोग करते हैं। सो ये सब चीज़ें कि अगर आपका डिसिप्लिन है, आप अपना रूल बुक फॉलो कर रहे हो, आप ज़्यादा लोगों के ओपिनियन नहीं सुन रहे, आपका खुद का प्लान फॉलो कर रहे हो, आपका टीएम मजबूत है और आप अपने ट्रेड को कंप्लीट होने का मौका दे रहे हो और आप उन्हें किसी बायस के साथ पकड़ के नहीं बैठे हो कि मैं तो बोल ही रहूँगा या बेर ही रहूँगा, राइट। मार्केट के हिसाब से आपकी बायस चेंज हो रही है और आप कम लीवरेज के साथ काम कर रहे हो और आप लगातार प्रॉफिट को चेस कर रहे हो और at the same time opportunity को आप कैच कर रहे हो। कई बार आपको लगता है ट्रेड नहीं करना है आज के दिन तो आप नहीं कर रहे हो, राइट। तो इस टाइप से अगर डिसिप्लिन होकर आप trading करते हो तब आप लॉन्ग टर्म में पैसा कमा सकते हो, तब आप एक सक्सेसफुल trader बन सकते हो। और वो पाँच परसेंट लोग जो सक्सेसफुल trader बनते हैं वो इन सब चीज़ों को काफ़ी स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं और इन सबको फॉलो करना ईजी भी नहीं है। It's not a easy cake walk, काफ़ी मुश्किल होता है उसको, मतलब मेंटली आपको उस चीज़ को प्रिपेयर करना और मुश्किल बात है और उसके लिए काफ़ी कुछ करना पड़ता है। एट द सेम टाइम आपका टीए भी उस लेवल पे आपको लेके जाना पड़ता है, राइट। तो it will require a lot of hard work, it will require a lot of mental work as well. I would say it's not about hard work, it also about the mental work. You need to work on your mind, you need to work on your skill, and you need to work on your discipline. You achieve success in these three areas, mind, discipline and your skill set, then I believe you can become a successful trader and you can make a lot of money, you can make millions in next 3 to 5 years. So that is, uh, what I think about, uh, how you can become a successful traders and how you can belong to those 5% of traders who actually make money in the long term. I hope you like this information. अगर आपको information पसंद आई हो तो like my video and share it with your friends and also comments में बताओ कैसा लगा, your experiences about your trading journey so far. I would like to hear them, and also, uh, subscribe to my YouTube channel and click on bell icon so you don't miss any update in the near future. Thank you.